साथियों, हम सामान्य मानवी के जीवन स्तर को बदलने का संकल्प लेकर के दिन राप मेहनत कर रहे हैं। हमारा संकल्प है व्यवस्ताओं में सुधार का, हमारा संकल्प है पार दर्शिता लाने का, हमारा संकल्प है आखरी पंक्ती में खड़े व्यक्ति तक पहुँचने का, जब हमने जनतन एकाउंट की मुहिम शुरू की, तो कुछ आवाजे उठी की गरीब बैंक खाते का क्या करेगा। यहां तक की इस फिल्ड के कई अक्षपर्ड भी नहीं समझ पा रहे थे कि इस अभ्यान का महत्व क्या है। लेकिन बैंक खाते की ताकत क्या होती है, यह आज पूरा देश देख रहा है, मेरा देश का सामान्य से सामान्य नागरिक अनुभव कर रहा है। बैंक और बैंक खातों की बज़र से हमने गरीबों को बहुत कम प्रिम्यम पर भीमा की स्विधा दी। बैंक खातों की ताकत से जुणने के बाद गरीबों को बिना गारंटी लोन मिलने का रास्ता खुल गया। बैंक एकाउंट होने की बज़र से गरीब लाभार्तियों तक सबसीडी का पैसा सीधे उनके खाते में पहुचा। बैंक खातों के जरिये ही गरीबों को घर बनाना हो, सौचालय बनाना हो, गैस की सबसीडी प्राप्त करना हो, उनको सीधे उनके खाते में दिया जा सका। किसानों को भी तमाम सरकारी योजनाओं से मिलने वाली मदद बैंक खातों की वज़े से उन तक आसानी से पहुचाई जा सकी। और जब कोरोना माहमारी का दोर आया, तब सीधे गरीब के बैंक एकाउंट में, माताओं बेहनों के बैंक एकाउंट में, सीधा पैसा पहुचाया गया। बैंक खातों की वज़े से हमारे रहडी पट्रिल वारले भाई बहनों के लिए स्वानिदी योजना भी शुरू होगा पाई। जबकि उसी दोरान विक्सित देशों तक को इस काम में मुश्टिले पेशा रही थी। आपने सुना होगा। अभी अभी आएम एफ ने भारत के डिजिटल बैंकिंग इंफ्रास्रक्टर की भूरी भूरी प्रसंसा की है। इसका स्रे भारत के गरीबों, भारत के किसानों और भारत के मजदुरों को जाता है। जिनोंने नई तकनीकों को हिम्मत के साथ, समझ के साथ अपनाया, उसे अपने जीवन का हिस्सा बनाया। जिनोंने जीवन के साथ जाता है।